एन्टी ए यूजिसनेक्ट यानि निमिजनेक्ट अधीगम क्या होता है अधीगम को अगर इंगलिश में हम कहें तो लर्निंग होता है दोस्तों और बात आती कि लर्निंग हम किस तरीके से कर शकते हैं जैसे हम पहले की वीडियो में भी आपको बताया था कि लर्निंग जो है हम वो किसी भी तरीके से सीख सकते हैं किसी भी तरी लेकिन फिर फिर भी उनको कुना भाग जोड घटा करनी आती है यानि की basic चीजे उनको आती है लेकिन वो कभी school तो नहीं गई लेकिन फिर भी को आज आती है सारी चीजे करना ठीक है तो इसे हम क्या कहते अधिगम ynai-kbi learning कहते हैं लर्निंग जो है वो कभी भी कहीं भी कैसे भी हो सकती है अब देखे थोड़ा सा इसमें पढ़ने की कोशिश करते हैं यह एक व्यापक्स्तत जीवन्त प्रियंत चलने वाली महत्वपुर्ण परकिरिया है ठीक है यानि कि यह कैसी परकिरिया यह पूरे जीवन जीवन भर चलने वाली एक एक्टिविटी है जो हम पूरे जीवन सीखते रहते हैं मनुस्य जवन मनुस्य जनम के उपरांत ही सीखना परारम कर देता और जीवन भर कुछ ना कुछ सीखता रहता धीरे धीरे में अपने बातावरण से समयवजित करने का प्रियतन करता है यह वही ब दीपक की लो को पकड़ता है उसे पता नहीं होता पहले कि इससे क्या होता है लेकिन जब उसका हाथ जलता है तो वो सीख जाता भी इस लो को पकड़ने से हाथ जल जाता है आग को हाथ लगाने से दर्द होता है तो इस तरीके से वो सीखता है अब हम बात करते हैं कि अधिगम क्या है सबसे पहले जो अधिगम है यह जो कोश्चन में आता है कि अधिगम के लगातार चलने वाली परकिरिया है कंटिनिस चलने वाली परकिरिया है अधिगम अनुकूल परकिरिया है अधिगम के अंदर क्या होता है कि हम बड़ी असानी से सीखते हैं जो हमें अच प्रिवर्तन है अधिकम क्या होता है जो हमने पुराना जो एक्सपीरिंस रहा है और जो नया जो एक्सपीरिंस रहा है उन दोनों का योग होता है अधिकम सिक्सन अधिकम उदेश्यों को प्राप्त करने में सहायक है अब देखी यहां पे एक छोटी सी चीज आपको समझने की जरूरत है जो अधिकम जो होता है लर्निंग जो होती है हम लर्निंग करते है वो क्या है कि सिक्सन उदेश्यों को प्राप्त करने में बहुत कर रहे हैं तो जो लर्निंग जो है अधिगम जो है वो हमारा लक्स्य प्राप्त करने में बहुत हैल्फफुल होता है अधिगम विवेक पूर्ण है ठीक है और आगे हम देखते कि सिक्षन और अधिगम का इसमें संबंद क्या है अब देखिए अब थोड़ी सी हम बात कर लेत हैं कि सिक्षन क्या होता है जैसे कि मैंने आपको पहले वहीं बताए था खिशन क्या चीज और अधिगममें यह सब्सक् Glueर्य का होता है सिस्टमेटिक से कुछ सीखने की कोसिश करें तो उसे हम क्या कहते हैं जैसे कि हैं कलास के अंदर गए कलास का timing होता भी नो बजे से लेके दस बजे तक ये teacher पढ़ाएगा दस बजे के बाद ये teacher पढ़ाएगा और आपको घर जाके ये काम करना इस तरीकी से करना आपका इतनी दिन बाद test होगा तो शिक्षन क्या होता है इसके अंदर एक systematic ढंग से हम पढ़ने की कोशिस करते हैं कुछ सीखने की कोशिस करते हैं और अधीगम जो होता वो बिल्कुल फरी होता हम कही भी कैसे भी सीख सकते हैं दोस्तों अगर आप चाहे तो बहुत अच्छे से study करने के लिए हमारा paid course भी जोइन कर सकते हैं इसके अंदर हम आपको सभी 10 unit के study notes देते हैं theoretical videos देते हैं इसके साथ साथ 2012 से लेके December 2019 तक old year question paper देते हैं with topic wise question जैसे कि आज तक research के question आ चुके हैं वो हमने अलग करके हैं teaching के question अलग करके हैं communication के अलग करके हैं इस तरीके से सभी 10 unit के जो question है आपको अलग-अलग किये हुए मिलेंगे इसके साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 unit के live mock test देते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा paid course जोइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस WhatsApp नंबर पर contact कीजिए यह देखिए और यहां पर आप पढ़ भी सकते कि सिक्षण वै अधिगम को एक दूसरे से अलग नहीं किया जा सकता सिक्षण वै अधिगम के मध्य गनिष्ट संबंद पाये जाता है सिक्षण वै अधिगम को एक दूसरे से अलग नहीं किया जाता है यह वही बात आगी दोस्तों बारबार रिपीट गलती से लिखा गया शिक्सन ही अधिगम को द्विप्त निर्देशित एंप प्रोतसाहित करता है विद्यार्थी के प्रभावशिल समय उजर में सहायता करता है यानि कि यह देखे सिक्सन क्या है सिक्सन जो हम लर्निंग कर र होता है ठीक है और आगे हम देखते हैं कि सिक्सन अधिकम में अंतर क्या है थोड़ा सा अंतर भी देखने की हम कोशिश करते हैं सिक्सन में जटिल परंतु अंतर संबंधित करिया समलित होती है जैसे प्रसंसा करना प्रसंद पूछना भासन देना प्रोत्सान करना अब कुछेंग तो िटीचर क्या है हमारी परस arbit करेगा हमारे कोशान भी पॉचहें unique अब साहिट करेंगा यानि की वह बहुत से त्रीके अपनाएगा जिससे हम ज़्सक्राइब हमारा अधिगम जो होता है, जबकि अधिगम व्यक्तिक गरिया है यह विध्यारती के उप्कुरम में घर्टित होती है, मतलब की इसका यह है जो अधिगम होता है वो हम अपने आप सीखते हैं, हमें कोई सिखाता नहीं है हम हो सकता है कि हम थोड़ा सा सीखे ज्यादा सीखे और कैसे भी सीख सकते हैं तो इसके अंदर क्या है कि हमें कोई प्रोथसा हीत नहीं करता कोई हमें डाटता नहीं है कोई हमें इनाम नहीं देता तो यह क्या है कि व्यक्तिगत प्रिकिरिया है हम अपने आप करते हैं ठीक है और दोस्तों यह जो पॉइंट नहीं बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है दोस्तों मैं अभी आपको बता रहा हूं और इन में से एक कोशन जिरू डैफिनेटली आएगा और श्याम की वीडियो वीडियो उसकंदर आप देखना दो इन है सब्सक्राइब सब्सक्राइब ऐस समय हुथ ंपको अभी पता रहा हुँ अभी तक चार बार आच पर चुका है सब्सक्राइब नहीं है अधिकम करने का मूड नहीं है उसके अंदर लेकिन क्या करता है इतने बढ़िया नहीं पढ़ा रहा है फिलम दिखा रहा है तो क्या हुआ तो ढब में अपने आप उत्व हो सकता है बक्चे की इच्छा को सकती है यह जरूरी नहीं है अभी यह रही है हो सकता है कि यह करते हैं दोस्तों हमारा यह है क्रेक्टरिस्टिक ओफ एडॉल्ट सेंट एंड अडॉल्ट लर्नर ठीक है यह टोपिक हमारा नया है इसमें हम देखते हैं किस और वैस्क सिक्षार्थी की अपेक्षिया यानि कि जो छोटे बच्चे होते हैं यानि कि अदर क्या-क्या विशेश्टा ही होती है सीखने की क् कोशिस करनी है ठीक है यहाँ पर मुखे रूप से अकेडमिक सोचल इमोचनल कोगनेटिव और इंडविज्वल डिफरेंस की हम बात करेंगे अब देखिए जो बच्चा सीख रहा है उसके अंदर क्या-क्या डिफरेंस हो सकते क्या-क्या विशेश्टा ही हो सकती है लड़न है जो बच्चा है वो किस पर आसरित होथा इसके उपर निर्भर करता है और जो क्या करता कि आप हमें प्रिवर्तन लाने की कोशिज करता है तो लर्न र censorship की निवन लेकित विश्ता ही हो सकती है क्या-क्या हो सकती है अध्यंसिल प्री-सरमी आशावादी ठीक है यह साइद मेरे को ज्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है आपको और उसके बाद में उदेश्यपुण जो बच्चा होता है, उसका एको उदेश्यआ होता है कि मेरे को क्या करना है साकार आत्मक यानि की पोजिटिव धैरियवान धैरियवान मतलब यानि कि किसी बच्चे को पहली कलास में कुछ समझ में आए तो धैरियवेट करता है भी हो सकता है दूसरी कलास में तीसरी कलास में चोथी कलास में आए मेरे को समझ में और फिर अनुसासन सिल यानि कि उसके अंदर अनुसासन होना चाहिए और क कि वकन करने लग जाता कि यह चीज़े से भी हो सकती है तीवल शारीक मानसे विकास जाने जब बच्चा बड़ा होगा तो सधी जीवा उसका बाढर्सिक और सारीक दोनों टरीकते से विकास होगा सब प्रेम की भावना यानि कि उसे अपने आप से प्रेम होने लगेगा किसी और से भी प्रेम हो सकता है आतम निर्भर बनने की इच्छा यानि कि जब बच्चा बड़ा होने लगता है तो वो यह सोचने लगता कि मैं अब यह करूँगा मैं डॉक्टर बनूगा यह मैं यह बनूगा यानि कि उसमें आतम निर्भर होने की संभावना आने लग जाती है विद्रोवे सतंतरता की भावना अब विद्रोवी होने लगता है अब देखें जब बड़ा बच्चा बड़ा बन जाता है तो अपने माता पिता से लड़ाई भी करने शुरू कर देता है ठीक है तो और सतंतरता की भावना वी वो कहता कि मैं तो ऐसे रहूँगा ये करूँगा यानि कि सामने बोलने लग जाता है मितरता की भावना वो क्या करता कि बड़ा होने पे जादा लोगों से मितरता करने की कोशिस करता है नास्तिक में आस्तिक होना ठीक है यानि कि जब बच्चा बड़ा होगा उसे कई कई चीजे पता तो वो आस्तिक हो सकता है और नास्तिक भी हो सकता है देश-वक्ति कि भावना उसमें आने लगेगी काम परवति की इच्छा ठीक है और अब आगे हम देखते हैं कि क्या होती और यह हमने कि się थी यह नॉर्मल के थी अब व्यक्तिगत भिंता हैं हम देखने की कोशिस करते हैं इंडिविज्वल डिफेरेंस क्या क्या हो सकते हैं अब देखिए इसमें मुख्य रुप से दो तरह की चीज़े होती है एक आंत्रिक यानि की इंटरनल डिफेरेंस क्या हो सकते हैं अब देख भी है तो उससे क्या होगा कि उसके अंदर खुद प्रिवर्तन आने लगेगा वह भी बच्चा वैसा ही बनने लगेगा लिंग भेदी यानि कि जो लड़का लड़के उनके अंदर अगर भेद भाव करेंगे तो भी उनके अंदर डिखरेंस आना शुरू हो जाएगा यानि कि अगर उसकी PDAC है जो अच्छी पढ़ी लिखी नहीं है और वो अच्छा उनका वेभार नहीं है चाल चलन ठीक नहीं है तो वो उसका प्रभाव पढ़ेगा सिक्स्या अब सिक्स्या भी यही चीज है कि उसका जो इन्वायर्मेंट है उसके अंदर कितने लोग विकास और समेग भावनाई यानि कि यह चीजें भी होते हैं मानसे के विकास हो सकता है बच्चे का ज्यादा मानसे के विकास ना हो थोड़ा मंद वुद्धी हो सारेरी के विकास भी हो सकता है ठीक है तो यह क्या है कि यह व्यक्तिगत भिंताएं हैं बच्चे के अंदर और आगे हम देखते हैं कि व्यक्तिकत भिंताओं में सिक्षक का योगदन क्या रहता है अब देखी इसमें से एक कोश्चन आ सकता है दोस्तों कई बार इसमें से कोश्चन आया है कि एक बच्चा मंद बुद्धी बच्चा कलास के अंदर बैठा हुआ है तो आप क्या करोगे मंद बुद्धी परतिभा साले समान्य बच्चों का पता लगा सकेगा और बच्चों के अनुसार अपना सिक्षन कारे त्यार कर सकेगा अब देखी इसके अंदर क्या होता है कि अगर जो टीचर उसको पता चल जाएगा कि कलास के अंदर दो बच्चे ऐसे जो जिनको कम सतुतने कि अगा बच्चे और कारे खने लाज में आता है और होनारा बच्चे हैं कई इसके अंदर और कई Ig करने वाले हैं तो अपने हिसाब से kulm जो मंदबुद्धी बच्चेए उनको होज सकता है वो अलग से समझाने की कोशिश करें अब देखी याँ पे थोड़ा सा समझने की कोशिश करनी है अब मान के चलतें कि एक करatique में 2îneपिती है और 15 आप रशें वो नोर्मल बच्चे ठीक है लेकिन इन दो बच्चों के लिए हम special class ले सकते हैं, अलग से पढ़ा सकते हैं, अलग से समझा सकते हैं, बीच में किसी point वे ज्यादा जोर दे सकते हैं, लेकिन हम इन दो बच्चों के लिए पूरे के पूरे 15 बच्चों का जो study material है, जो भी पढ़ाने का हमारा style वो हम change नहीं कर सकते हैं, हम अलग से इनको पढ़ा सकते हैं, तो ये थोड़ा समझने की जूरूत है, इसी तरीके से question आते हैं, और अब हम देखते हैं कि सिक्स्या में व्यक्तिकत भिंताव के इनुसार बदलाव क्या क्या होता है ये देखे क्या क्या कर सकते हैं वही बात की हम अलग-अलग बांट सकते हैं अलग-अलग पाठ्थे करम रख सकते हैं और कलास का अकार सिमीत रख सकते हैं सरल सिक्सन gör Espa spaghetti was good I guess और बाटे हम देखते दोस्तों यह जो कलास हमारी थोड़ी सी बड़ी हो सकती आप पूरा देखना सिक्सन परभावक ततव यानुकि जो factor Effecting teaching क्या क्या होते हैं टीचिंग को क्या क्या factor effect कर सकते हैं ऑब देखे इसमें क्या क bonsести एक तो सिक्सक की विशेस्ता है जो टीचर है उसमें क्या विशेस्ता है वो विश्य संबंदियान सपष्ट उदेश्यवादी सकारात्म कापी अभीवर्ती विध्यारतियों को प्रोथ साहित करना यानि कि जो टीचर कलास में विध्यारतियों को प्रोथ साहित करेगा उसका र और आगे हम कि समर्पित यहां पे हमने काफी तरह की बाते हैं यह सारी की सारी स कर देख सकते हैं अब देखने वालі में फिलम हम देख सकते हैं और मान्चित्र मान्चित्र वी स्यामपत यानि कि जो हमारा ब्लैक बॉर्ड बगर होता है उसको हम कहते हैं ठीक है देखने में कोई भी चीजे आ सकती है ठीक है वो मूवी भी आ सकती है और एक दिवार पे लिखावा कुछ है वो भी आ सकता है ठीक है और सरवे सामगरी जिससे हम सुन सकते है वो क्या होगा जैसे रेडियो होगा टेप फोन पे भी आजकल जैसे हम फोन पे बाते करते भी यह कोशन कैसे आएगा तो वो भी हो सकता है और ओडियो वीजुल सामगरी क्या होती है उन्हें जो देख वी सकते और सुन भी सकते अब देखे टीवी है कंप्यूटर है वीडियो है और आप जो हमारी वीडियो देख रह अगर हम बात करें तो उसके अंदर आएगा एक सोफ़वेर की बात आएगी जैसे ग्राफ हो गया बुक हो गया यानि की बुक कौन सी पीडियेफ जो बुक होगी यी बुक जिसे हम कहते हैं चार्ट कहते हैं और मोडल वगिरा है और हार्डवेर के अंदर जैसे प्रोजेक् मैथड में क्या-क्या हो सकते हैं जैसे ब्लैक बोड हो गया फिल्म बोड है फैनल वोड हो गया तो यह सारी चीजिए दोस्तों आप एक वर पढ़ लेना और आपको कोई भी चीज समझ में नहीं आते तो आप आमें कमेंट वोक्स के जरीए पूछ सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, सेर कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पलीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे का वाटन जरूर दबाएए ताके आप हमारी आने वाली वीडियो को असानी से देख सकें थैंक्यू दोस्तों